चंद्र ग्रहण के बाद अप्रैल में लगेगा साल का पहला surya grahan, जाने तारीख और सूतक काल का सही समय। तो 8 अप्रैल 2024 को surya grahan लगने जा रहा है। यह इस साल का पहला surya grahan होगा। वैज्ञानिक नजरिए से देखा जाए तो surya grahan एक खगोलीय घटना मात्र है, लेकिन धार्मिक दृष्टि से इसे शुभ नहीं माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रहण काल के दौरान हमारे आसपास की हर चीज प्रभावित होती है। ऐसे में कुछ काम को करने से बचना चाहिए। बता दें कि surya grahan से पहले मार्च में 25 तारीख को साल का पहला चंद्र ग्रहण भी लगा था, जो कि भारत में दिखाई नहीं दिया था, इसलिए इसका प्रभाव भी यहाँ पर मान्य नहीं हुआ। ऐसे में लोगों के मन में ये सवाल आ रहा है कि 8 अप्रैल को लगने वाला surya grahan भारत में दिखाई देगा या नहीं और इसका प्रभाव क्या होगा। तो चलिए जानते हैं 8 अप्रैल को साल का पहला surya grahan कितने बजे लगेगा और किन-किन जगहों पर दिखाई देगा। तो साल 2024 का पहला surya grahan, साल का पहला surya grahan 8 अप्रैल दिन सोमवार को लगेगा। भारतीय समय अनुसार यह surya grahan 8 अप्रैल की रात नौ बजकर बारह मिनट से शुरू होगा और 9 अप्रैल को मध्य रात्रि में दो बजकर बाईस मिनट पर इसका समापन होगा। तो कहाँ कहाँ दिखेगा साल का पहला ग्रहण? तो साल 2024 का पहला surya grahan Canada, Mexico, United States, Aruba, Bermuda, Caribbean, Netherland, Colombia, Costa Rica, Cuba, Dominica, Greenland, Ireland, Iceland, Jamaica, Norway, Panama, Nicaragua, रूस, Saint Martin, Spain, Bahamas, United Kingdom और वेनेजुएला समेत दुनिया के हिस्सों में दिखाई देगा। क्या भारत में नजर आएगा साल का पहला ग्रहण? तो चंद्र ग्रहण की तरह ही साल के पहले surya grahan को भी भारत से नहीं देखा जा सकेगा। भारत में सूतक काल मान्य होगा या नहीं? तो surya grahan लगने से 12 घंटे पहले इसका सूतक काल शुरू हो जाता है और ग्रहण लगने के बाद तक रहता है, लेकिन यह surya grahan भारत में दृश्यमान नहीं होगा, इसलिए यहाँ पर इसका सूतक काल भी मान्य नहीं होगा।